अजी स्टूरेंट्स, अज़ अपनी प्लसवन क्लास दी पंजवी पोएम Confessions of a Bond Spectator जिसनों के Ogden Nash ने लिख्या हुया है इस दी comprehensive paraphrase अते explanation कवर करांगे इस पोएम दी सेरीज दी साथ ये है पहली वीडियो होएगी स्टूरेंट्स मैं दोनों दसना चाहांगा के मैं प्लसवन क्लास दी यां पहलियां चार पोएम्स, Lines Written in Early Spring, Mother's Day, Upagup अते The Little Black Boy, इना सारियां पोएम्स दी comprehensive paraphrase अते explanation इना दा central ideas अते इना पोएम्स वाले chapters दी अंड दे विच दितिया हुए इना सारियां दे वीडियोस तो अडनल मैं शेयर अलड़ी कर चुक्या हां मैं भी दसना चाहांगा के प्लसवन क्लास जर्नल इंग्लिश दी पहली दूसरी थे तीसरी तमाही दे मैं आल्मोस सारे chapters जिना विच उना दे short answer type questions, long answer type questions, explanations अते exercises वीडियो शामिल ने इस सारे मैं तो अडनल शेयर कर चुक्या हां जे कर किसे कोई बच्चे दा वीडियो मिस होया है ता मैं सक्रीन दे top right corner दे ओपर तो आनू प्लसवन क्लास जर्नल इंग्लिश दी प्लेलिस दा लिंक प्रवाइड कर रहे हां जिस्ते जाके तुसी एस सारे वीडियो देख साक दियो Students, poem स्टार्ट करन तो पहला इस poem दे poet Ogden Nash बारे जानकारी प्रापत कार लेने हां Frederick Ogden Nash was born on August 19, 1902 in Rye, New York USA दे विचे पैदा हुए जी USA दे विच New York दे कोले Rye नादी जगा दे इनादा जनम हुए उन्नी अगस्त 1902 बीनु इनादा पुरा नाम सी जी Frederick Ogden Nash He was raised in Rye, New York and Savannah, Georgia तेनादा बच्पन, Georgia दे विच स्वाना अते New York दे विच राइ दितांते हुए and educated at St. George School in Rhode Island and Harvard University आते नादी पड़ाई लखाई, Rhode Island दे विच, St. George School दे विच, आते Harvard University दे विच हुए He published his first book for children, The Cricket of Caradon in 1925 इनाने बहु सारियां बुक्स बच्चेयां ली लिखिया ने जी तैनादी बच्चेयां दी जडी पहली बुक सी ओ 1925 विच, The Cricket of Caradon देना तो पब्लिश हुए His first published poem was Spring Comes to Murray Hill in 1930 एना दी जडी पहली poem परकाशित हुए सी कविता ओ सीजी Spring Comes to Murray Hill ए 1930 विच परकाशित हुए सी Afterwards, he published 19 books of poetry अते उस्तो बाद एना ने कवितामा दियां उन्नी किताबाँ पब्लिश किती हैं Prudents, मैं थे तो अन्नों ओग्डन नैश परे थोड़ी जी होर जानकारी देना चाहाँगा जिवें के मैं तो अन्नों दस्या है के है American Poets सी यह ज्यादा तर अपनी Humorous Poetry करके मशूर सी Humorous Poetry दा मतलब असी जान दे हां जिस कविता दे विच मजाकिया लैजा होवे सी उसनों Humorous Poetry कहन दे है इना दी Poetry दी जड़ी एक खासियत है के यह दे विच सानों Light Verses मिल दियाने No, Light Verse दा मतलब की है Light Verses दा मतलब है जी के इना दियान जड़ी आजड़ी यह कभीता मादिया Lines होंदियाने और Short होंदियाने चोटियाने अते ओना देविच हूमर होंदा है जिमें के मैं तो रनू उपर दसे है के चोटियां चोटियां लाइना दे विच मजाग किता गया हुंदा है हलाके हैं मजाग किसे दा दिल दुखान ले नी किता गया हुंदा तेना दियां पोईम्स दे विच सानू कोई बहुत डीप मैसेज या अंडरलाइंग मैसेज नहीं मिल दा जिमें कि उसी पहला poems cover किती हा ने अपने syllabus दियां ता उना poem दे वीच दे ONऄ डीफ मैसेज मिलता है लिए poems लाइड हो दिया थोड़ा जा humor हो दा होना च विए表ा दिया енे वर्सित शॉट हून दिया ने अच्छा है जड़ियँ अक्सर अपनी Dear poems दी lines जड़ियां लिख दे सी उनना दे विचे हे rhyming create करन दे लई जड़े English दे original words से उननों थोड़े बहुते change कर दे सी उननों दे नाल दो effect पहनते सी एक ता देखो rhyming आ जान दी सी उनना words दे विच दूसरा ओ words थोड़े जे humorous बन जान दे सी उनन इस दी एक्जांपल तो आननों मैं इस poem दे विच भी दसूंगा के किस तरह words दी थोड़े जी शेप change करके ए दोने चीजां create कर दे सी आपनिया poems दे विच तै बहुत ही ज़्यादा popular CG आपने समय दे खास तोर ते children दे विच ता है बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध होए ने अपने टाइम दे पोर्ट से लवर रहे ने इननों बेस्बाल बहुत ज़्यादा पसंद सी students मैं प्लस वन आते प्लस टू क्लासिज दे जर्नल इंग्लिश आते इलेक्टिव इंग्लिश दे बहुत सारे वीडियोज बनाए होए हान इना वीडियोज नों देखन दे ले तुसी यूट्यूब दी सर्च बारते जाके दीपकसूद लव लर्निंग टूली टाइप करो रिजल्ट वीच आई पहली साइट दे दीपकसूद दे जाके क्लिक करो इस तरह तुसी चैनल पहुँन जाओंगे जित्ये तुसी वीडियोज दे एक सेख़न देख़नगे वीडियो से क्लिक करो तो आनू मेरियोज बनाया हुए है सारिया वीडियोज तो अनू मिल जान गिया इस दे विच् על clicks plus one plus two मैं सारियां classes दियां जो मैं videos बनाईयां हन वो शामिल हन प्लेइलिस्ट वाले section दे जाके तुसी सारियां प्लेइलिस्ट प्रापत कर पाऊंगे जिमें के class 12 दी प्लेइलिस्ट चोथे नमबरते हैं इसते तुसी जाके जदो फुल प्लेइलिस्ट करोंगे ता तुनो class 12 दियां सारियां videos मिल जान गियां इसे तरह तुसी बाकी class 11 उना दी प्लेइलिस्ट दे जाके सारियां videos प्रापत कर सकते हों ते इसे तरह मैं class 11 ते class 12 दियां grammar दियां video list बनाई होई है ता ओ सारियां videos तुनो प्रापत हो जान गियां ते एक प्लेइलिस्ट इंग्लिश एलेक्टिव class 11 दि भी है ते उस दियां सारियां class 11 दियां प्लेइलिस्ट प्रापत हो जान गियां ता मैं तो नो सारेयां नो अपील कर दा हां के एक वार तुसी दीपक सूद लव लर्निंग टूली चैनल ते जरूर विजट करो पोईट दी जानकारी लैंतो बाद अपा पोईम वा लांदे हां ता पोईम दा नाम है जी Confessions of a Bond Spectator Confessions दा मतलब होंदा बच्चयो एक बाल माल लो आपा कोई गल्ती किती होवे ता असी उसनों मनिये ता उसनों कहा जान देजी Confessions Spectator शबद दा मतलब हुन देजी दर्शक Bond शबद है थे एक वर्ब तो बने होया Participle है Past Participle Bear, Bore, Bond जिननों तुसी जान देजो As an Adjective Spectator शबद देजी जिस दा मतलब है जमांदरू इस पोईम दा मतलब की होया कि एक जमांदरू दर्शक दा कोई इक बाल है इस पोईम दे विचे उसने कुछ चीजां मनी आने अपने बारे या ता उसने कोई गल्ती किती है या हूँ अपने बारे कोई गल्ना कहा रहे है एक तरह नाल इस एक दर्शक दे पोईम दे नाल लिखी होई पोईम है होड़े दर्शक कौन है एहे किसे फिल्म नो देखन वाला दर्शक है या कोई sports दे नार रेटेड कोई दर्शक है तब बच्यों इस अनू पोईम पढ़के पता चलेगा तब स्टूडेंट्स पहला आप आप पोईम दी structure बारे भी पता कर लेंदे हां स्टूडेंट्स इस पोईम दे टोटल six stanzas ने जिना दे विचो पहला stanza A है दूसरा A वाला है इसरा चौथा fifth stanza एथों तक है अते sixth stanza अते sixth stanza एथों लेके एथे तक है पोईम दे पहले पन stanzas दियां छे-छे लाइना ने 1, 2, 3, 4, 5, 6 इसे तरह second दियां third दियां, fourth दियां अते fifth stanza दियां भी 6 लाइन लेकिन last वाले stanza दियां सानू, 7 लाइन मिल दियां ने 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 असी एक ऐसा दियां कि इस पोईम दियां टोटल लाइन होईयां पज स्टेंजे दियां ती लाइन्स अते last stanza दियां साथ लाइन्स तोटल इस पोईम दियां 37 लाइन्स है बच्चों है एक राइमिंग पोईम है ता असी एस दी पहला राइमिंग स्कीम भी देख लेंदे हां ता जेकर असी बच्चों पहला stanza देखिए ता उस दा last word देखिए jockey, hockey तोटल दोना दी राइमिंग मिल दी है फिर उस तो बाद असी देखते हैं enter, center तोटल दी राइमिंग फेर तुसी second stanza दी देख पाने हो third stanza दी भी राइमिंग बिल्कुल सेम है fourth दी भी बिल्कुल एसे तरह ही चल दी है fifth stanza दी भी राइमिंग बच्चेयो सेम है परन्तु छेमे stanza दे विच क्योंके lines थोड़ियां वज जान दियाने ता राइमिंग थोड़ी ही चेंज हो जान दी है ता जेकर सी 6 में stanza दी राइमिंग देखिए ता एते देखो यू दी राइमिंग ए है जोके दूसरी line दे नाल ता बिल्कुल ही मिल दी है ता word एक वरी फेर रिपीट हो है ता राइमिंग सेम है जी इसे तरह तीसरी line दा last टकर फेर रिपीट हो है ता असी इसनों भी ए लिखांगे लेकिन उस तो बाद फूर्थ line दा last टकर है जी रेडियम जिस दी राइमिंग फिफ्थ line वाले last word देनाल मिल दी है जी स्ट्रेडियम ता इसे तरह 6th line दा last word है जी अने लेकिन जिकर तुसी देखे होता है यू इस तरह दी राइमिंग साननों repeat हो ही मिल दी है जी जी इस तरह साननों 6th stanza दी राइमिंग बाकी 5 stanza लों different मिल दी बच्चे उस ये भी क्या सकते है के ए है पोइम राइमिंग कप्लेटस दे विच लेखी गई है राइमिंग कपलेट्स दे विच्छो बच्छो दो लाइन्स हों दियाने अप एक है सकते हैं कि ए वला पहला राइमिंग कपलेट है फेर दूसरा है फेर तीसरा है ता एक तरानल पोई में है राइमिंग कपलेट्स दे विच लिखी गई है वैसे वी जदो कोई पोईट अपन यूम्रे स्वेदे नाल पेश करदा है ते उस दे विच लाइट वरसर करदा है, ता ओदी कोशिश यही हूंदी है कि ऐु हो ॥ रैमिंग कपलेट दे विच अपनी पोईब नो लिखे क्वें कि रैमिंग कपलेट दे विच एमर पैदा करना ज्याद ऐसी हूंदा है पोईम दे स्ट्रेक्चर नू देखन तो बाद असी इस पोईम दे थीम वलाओं दे हैं तब पोईम दा थीम की है, पोईम एक लाइट हाटेड सटायर है बच्चेव उनसा नुए पता होना चाहिएंदा है के सटायर की चीज होंदी है तब असी इस चीज नूँ सटायर करने है क्योंके यह सैटायर light verse दे विच लिखी गई है इस करके आसी है इसनू light-hearted सैटायर कहांगे ता हुन साथे दिमाग वीचे प्रशन पैदा हो सागद है कि इस कमी नू मखोल दे तरिक के देनाल पेश किता है पोईट ने इसनू जानन दे लेई आसी हुन इस पोईब दा टेक्स्ट पढ़ना स्टार्ट करते है स्टुडेंट्स पोईब दा पहला स्टेंजा स्टार्ट करते है वन इन्फैंट ग्रोज अप एंड बिकम्जा जोकी एनधर प्लेज बास्केट बाल और होकी जिवें के बच्चें मैं तो नो पहला दसे है सी के एहे एक राइमिंग कपलेट है जिस दे एंड वाले दोने वर्ड जोकी थे होकी आपस चोना दी राइमिंग मिल दी है ता उन कभी ये कहनदा है कहनदा है एक इन्फैंट दा मतलब हुनदा है बच्चा जदो एक बच्चा वड़ा हुनदा है ग्रोजब दा मतल हुनदा है बच्चे वड़ा हुना ता ओँ वड़ा होके जोकी बन जानदा है जोकी कौन हुनदा है जी कोडसवार एक स्पोर्ट है जी कोडसवारी जिसनों कहनदे है तुसी अक्सर टीवी देविच देखी हुएगी तब बच्चा वड़ा होके sports person बन जानदा है कोर्सवार बन जानदा है Another place basketball और hockey कोई होर बच्चा ओभी sports करनी जानदा है पर बास्केट बाल दाखिडारी बन जानदा है जां फेर हो होकी दाखिडारी बन जानदा है This is one, the prize ring hates to enter That one becomes a tackle or center उन इस rhyming कपलेट दे विच बच्चो कभी अपनी गल कर दा है This is one, one दा मतलब कभी अपनी गल कर रहे है कभी कहन दा है के मैं prize ring दे विच एंटर होर तो नफरत कर दा है hates दा मतलब नफरत करना उन आते prize ring किसनू के आगया है बच्चो प्राइज रिंग कहा जानदा है boxing ring नूँ जिमें के तुसी pick दे विच देख पा रहे हो boxing करना कोई सोखी गलता है नी इस करके कभी शायद कहनदा है कि उसनू boxing ring दे विच एंटर हों तो हो नफरत कर दा है लेकिन उन ना ले भी कहनदा है that one becomes a tackle or center उन केंदे कोई दूसरा बंदा that one now that one हो किसनू कहा रहे है किसे player नू कहा रहे है देखो this one कहा रहे है सी अपने आपनू that one है थे किसे player नू कहा रहे है किसे खडारी नू कहा रहे है केंदे कोई player tackle करदा है या हो center दी position दे खेड़दा है कि कोई प्लेयर टैकल वाली पॉजिशन जो खेल दा है या सेंटर वाली पॉजिशन जो खेल दा है तब अच्छी हो जड़ा टैकल वाली पॉजिशन या सेंटर वाली पॉजिशन है एहे साड़े अमेरिकन फुटबॉल जिसनों कि आप आम पाशाच रगभी क्या देने है ता उस दे विच एक पोजीशन होंदी है जिमें टैकल होंदी है एहे थोड़ी जी ओफेंसिव पोजीशन है जड़ी सेंटर है एहो पोजीशन है कि जिसदे विच कोई खिडारी सेंटर तो हमला रोक दाया है ता जिस तरह तुसे पिक दे विच देख पा रहे हूँ एक टैकल ते सेंटर खिडारीयां दिया पोजीशन ने अथे कवी यह कहनदा है कि मैंनू ता देखो boxing ring देविचे जाना मनू चंगा नहीं लादा मै ता उस तो नफरत करदा है परन्तु player tackle भी करदेने ते center वाई पोजिशन चे भी खेल देने फेर अगे की कहनदा है I am just as glad as glad can be मनू उन्नी ही खुशी हुंदी है जिननी मनू होनी चाहिंदी है glad, glad दा मतलब एथे बच्चे हुंदा है खुश होना that I am not them that they are not me कैंदे मनू किस गालदी खुशी हुंदी है मनू इस गालदी खुशी हुंदी है के मैं ओना वर्गा नहीं हा अनो एथे them किस नू किया गया ओ मेरे अली position ते नी हैँगे मैं ओना वाली position ते नी हैगा एhtे कभी ये कैना चाहिंदा है कि मनू बड़ा वधिया लगता है मनू बड़ी खुशी हुंदी है कि मैं किसे खेड़ दा ख़ड़ारी नहीं हा और ते मनू इस गालदी जहींदी है पंजमी लाइन दे विच इस सिमिली भी यूज होई है जिमें के तुसी देख रहे हूँ के थे एज लगके कभी ने अपने आप दी तुला एक बहुत ही खुश इंसान नाल किती है मैं उमीद है के तुसी मिली दा मतलब पता ही हुएगा के एक तरह दी पॉटिकल डिवाइस है जिस दे विच आसी दो चीजां दी आपस चिंपेरिजन कर दे हां एह दोने चीजां एह कॉमपेरिजन डिरेक्ट तरिक के नल किता जान दा है इस तरह दिया होर बहुत सारी है बच्चियों पॉटिकल डिवाइस हुंदे हैं जिमें मेटाफोर हुंदे हैं परसॉनिफिकेशन हुंदे हैं तो मैं बहुत वारी पहला था नो पॉइम से ना बारे दस्या हुए है पॉइम दे सेकंड स्टेंजे वालने है जी के विद आल माई हाट डू आ एड्माईर अथलीट्स हुग स्वेट फॉर फ़न और हायर उन्दे को इस तो पहला स्टेंजेज कभी नहीं कि है कि मैंनू खुशी है कि मैं खिडारी नहीं है इज़त करनी परशंसा करनी तो इन्दों खिडारी बहुत अच्छे लग देने अगे हो एथलीट्स फेर केंदा है किना दी परशंसा करदा है ओना एथलीट्स हां दी हो स्वेट फॉर फ़न और हायर जड़े के पसी नहीं हो जां देने, पूरा जोर लगां देने जबचे इसनों स्वीड देना, जपुशे करदेने पसीने हो थे या फिर हायर हाईर दा मतलब थे की है हाईर दा मतलब बच्चे हो कुछ खिडारी होंदेने जड़े पैसे लेवी खेड़ देने तज एक रोचंगी खेड दखान गे ता उनना दा मान रुदबा वदूगा उनना दा होर मार्किट वैली वदूगी ता मतलब ने के खिडारी ता जड़े खिडारी पसिनँन अपना वहाँदेने पैसे लाई या फेर लोका दे मनुरंजन लाई मैं उना सारे सब थरा दे खिडारीयां दा आदर करदाना उना दा मान करदाना कूँ टेक दा फिल्ड इन गोडी पॉंप एंड मेम इच अदर एज दे रॉप अदे फेरो पूरा जोहर लाके अपनी खेड दिखा देने ता मैं अजे हे खिडारियां दे भी पूरी इजदत कर दे एंड मेम इच अदर एज दे रॉप अदे जदों फेरो हो रॉप कर देने और रॉप दा मतलब है थे के खेड दे हैं पूरा रोडा रपा पाके खेल दे हैं ता मनु एदा दे खिडारी भी बड़े वदिया लाग देने बहुत शोई कपड़ें चे हो खेड़ना देने ता मनु एदा देखके बड़ा वदिया लाग दे हैं वे सारी यां गल्ला कर दे हैं फेरो की कहनद है के माई लिंप और बैश्फुल सपिरिट फीड ओन अदर पीपल्स हैर्विक दीड्स होनो अपनी गल कर दे हैं के जड़ अब आपने खेड़ कर दे हैं मैं ता मतल जादा कमजोर शरीरा बंद अथे बहुत ही शायय में बड़ा शर्मिल है मैं इस तरह मिदान दे विच जोर लाके नी कहल थाग दा मेरा एदा शरीरा मेनो लाव कर दा है के मैं मिदान दे विच जामा अथे अपना खुन पसीना भा तो एक दा मतलब हुन दा है जी हीरों वाले डीड दा मतलब कम उन अधर पीपल्स की ना नू कह रहे हैं हो फेरो प्लेयर्स नू कह रहे हैं कि जड़े प्लेयर्स आंदेने जी ओ बहुती हीरो आले कम कर देने तो पता है बच्चे ओ गेम दे विचे कई बंदे अपने दमती में जता आ जान देने तो फिर हीरो बन जान देने लोकां दे तो जड़े मैं एजे हीरो नू देख दा है तो मेरी आत्मा नू बड़ी तसली मिल दी है बड़ी खुशी मिल दी है हलाके मेरी आत्मा की ये बड़ी ही शाय अते वीक मैं अजेह कम नहीं कर साथा पर खिडार्या नूँ अजेही हीरो वरगे कम कर दे के मैं बड़ा खुश हुनने है उने इस stanza दे बिच कभी कहना की चांद है कभी यह कहना चांद है क्यों क्हों खिड़ाध पसंद करता है पर खिड़ाध पसंद नहीं करता क्योंके ओ आप कमजोर शिरीर वाला है ते ओस दे विचे जिगरा नहीं है क्यों हो खेड़ दे मैदान वीचे जावे और ते फिर इंजरी खा वैठे कोई साथ खा वैठे ता उना चीजां तो उसनों डर लाग दे लेकिन उनों खेड़ा वड़ियां पसंदने फ़र्ड स्टेंजा नाओ A रंस 90 यार्ड्स तो स्कोर B नॉक्स दा चैंपियन टू दा फ्लोर इना लाइन दे विच बच्चे हो कभी कुछ गेम्स दी गल करदा है उन इना लाइन दे विच फेर जो रगभी गेम है जिस दी मैं पिक्ताओ नों पहला दिखाई सी उस दी गल करदा तो नों पदा है बच्चे हो कि उस दे विच बॉल नों पगड़के पज़ना पेंदा है काफी दूर तक पज़ना पेंदा है ते गोल नों गोल पोस्ट दे विच जो दी कड़ना पेंदा है ताँ फेर स्कोर बनता है तो वो कह रहे है केंदे ए परसन एथे ए दा मतलब किसे भी परसन तो है उस दा नाम उसने ए के है एथे ए दोड़दा है नबे गस दोड़दा है 90 yards दोड़दा है ताँ के स्कोर होजे के गोल होजे मेरी टीम दा B nox दा चेंपियन टुदा फ्लोर उन जड़दा दूसरी टीम दा B परसन है जड़दा के उसनू रोकना चानदा है ता उसनू सुट दनदा है जी निच्चे नॉक्स दा चैंपियन टू दा फ्लोर, चैंपियन है थे किसनू के हागया, एनू के हागया, जो के 90 गाज बचरापा जिके आया है, स्कोर करन ली, दुझी टीम दा भी बंदा उसनू भड़के निच्ची सड़ दन दा, थी रिस्खिंग वर्टर्ब्रें एंज स्पाईन लैशेजिस स्टीड अक्रोस दा लाइन, उन एन लाइन दे विच कभी होर्स रेस दी गल कर रहे है, एवाली स्पोर्ट दी गल कर रहे है, एन दा हुन एक ओर परसन है, जो के दोरला रहे है, जी कोर्ण सवा रहे ह। उसनू उसने सीखे है, क्यांदे, ओपने read the head, spine दा मतल हूँदा बच्चे, ओर read the head, पर भीडाए हने हैं बच्चे, ओrobiर वर्टरब्रे करने है, ओँ टे, ओब टे, उअपने risk ते लहके जानदे, अपनी read the head बटोरिक्ते मट्रच्छा यांदे, क्यों? हो अपने होर्स नो चबुक मारत है, लैश इस टी्ट दा मतलब है चबुक कोडे नू चबुक मारना, लैश ता मतलब पच्चय द अनू पता है चबुक हुन दै, जदो हो कोडे नू चाबुक मारूगा ता एकия रिस्कता है कि कोडन हो सागत है कि उसनों गिराद वे, जेकर कोई कोड़ सवार, कोड़े तो गुर्दा है ता पक्की गल्ला है कि उदी रीड दी हटी ता टुटनी लाजमी है उन इना चार लाइन दे विच्च कभी कहनदा की है, कभी एक कहना चार है कि जड़ियां स्पोर्ट्स ने, बहुत ही ज़्यादा खतरनाक ने रगबी लालो, कोड़सवारी लालो, इना स्पोर्ट्स नों खेड़ दे हुए, रिस्क बढ़े आ रहनदा है कि सट लग सकती है मैंनू एक कहूगा, के two swap positions with one of these, के मैं अपनी जड़ी position है, एना दे विच्चों एक दे नाल swap कर लानो, swap दा मतल होंदा है बच्यो, exchange exchange दा मतल होंदा है जी, जगा दी अगदला बदली करनी, हुनों अपनी position किस दे नाल swap करन दी गल कर रहे है उहो कर रहे है जी A दे नाल, B दे नाल या C दे नाल ये जड़े A, B, C परसंज उसने पहला दसे ने A उहो जो रगभी दा एक प्लेयर है जो 90 गजदी दौर लांदा हुए या गोल स्कोर कर ले दुझी टीम दे पाड़े कोल जान दा है पर दुझी टीम दा बंदा उसनो फड़के निचे सड़ दा है ते तीसरा कोर सवा रहे जी जो के कोड इनू चाबुक मार दा लेके जा रहे है तांके उसने रेस दितनी है उन कभी इना तिना खडारियां दी पोजीशन देना अपने अपनों एक्सचेंज करन दी गाल कर रहे है कि मैं उना दी जगा हुमा मेरा ही उमे बड़ा खुश होगा बड़ा ही उसनो चंगा लगूगा कि जेकर मैं इना दी थांते है कारे करां ए हीरो आले का मतखामा जो एक आर रहे है यह था हुन्दा ना बच्चे उसपोस करो आपको कोई मैच देखन जाईए उते इस तरह दा बंदा कोई हीरो आले कामा करे गोल करे ते फिर उस दी सारे दर्शक वावा कर दे गारे के ताड़ियां हुझा देने कई अले मां चूभी है ते उना नू हीरो वाले कम कर दे देखके मेरी इगो भी मिननू कहन दी है के तू ही मना जा मेदान चे तू ही एह जे कम करके दिखा और हुंदा की है और जड़े जैलेस अथलीट्स ने जैलेस किनू कहा गया बच्चे हो उथ्शान नाल परे होई फुल आफ एनरजी एंथ्यूजियास्टिक भी कह सख दे हैं जी ता जड़े पूरी एनरजी नाल जोश नाल परे होई अथलीट्स ने उथा बड़ा रफ खेल देने दे डूनोट एवर इन देर डीलिंग्स कंसीडर वन अन अदर्स फिलिंग वो कदे भी खेड़ दे होई इन देर डीलिंग्स दा मतलब खेल दे होई दुझयां दियां फिलिंग्स आते आनी रख दे किसे दे साट लागी, लागी, लागी आप अनू की फरक पेंदा है वो अपना ओसे जील दे नाल, ओसे एनरजी दे नाल खेड़ दे रहन दे ने उननो कोई फरक नहीं पेंदा खेड़ दे होई I am glad that when my struggle begins tweaks prudence and ego, prudence wins केंदे मैंनो खुशी है के जदो मेरा एक struggle शुरू हुन दे और struggle दा मतलब है थे बच्चे हुन दे संगर्ष संगर्ष किदा शुरू हुन दे between prudence and ego prudence दा मतलब हुन दे बच्चे हो wisdom जिसनों आपा पन्जाबीच अकल कहा देने है या good sense भी कहा देने है ते ego ता मैं दासी चुक्या ही हुन में ता हुन दा किया है के जदो मैं खड़ा रहा हुन hero वर्गे कम कर दे देख दे ता मेरे मंद दे अंदर संगर्ष छेड़ पेंदा है वो संगर्ष किदा हुन दे एक पासे मेरी अकल दुझे पासे मेरी ego ego ता मैंनू एक कहन दी है के वना चल में दांच तू भी खड़ारिया मंगो hero आले कम कर अपना नाम चमका देख कि ना तेरा नाम ते शोरत हो पर दुझे पासे फिर मेरी अकल कहन दी है के ना भी आखिडारी जमए नी परवा करते जे तू मेरी दांच गया तरी लत टुटगी बांट टुटगी कदे किसे नो कोई फर्क नी पहना बैठा रहे थे ठीक्या बैठा रहे इंजवाय कर गेम नू कोई लोड़नी मेरी दांच जानदी ता फिर जब दुन्हा दे विच विजडम ते प्रुडेंस दे विच संगर्ष पैदा होंदा है प्रुडेंस विंस ता ऐखिरच जित्त गेदी हुंदिए प्रुडेंस दी मतलब के विजड armour जित जानय थे एथे इक तरह नल दिमाग ते दिल वाला संग गर्ष पैरे है जी दिलता कहनदा है जी के चल में दांच दखाईए जोहर पर दमाग कहनदा है नहीं बैठा रट काने ते इंजुआय कर गेम नू बदिया बैठा है दू लत्तम बहां तर डालेंगा बैजा रामना यह है जी पैरा इस पैरे दे विच बच्चे ओ एक जगा ते एलिटेशन यूज होई है यह तोड़ी तीसरी लाइन है दे दूनोट एवर इन देर डीलिंग्स दे दूसी ते आनल देखो ता देर तैसे तरह दूनोट डीलिंग्स ता असी कैसा दें के इस जगा एलिटेशन यूज होई है एलिटेशन की होंदी है जी जदो एक कॉंसोनेंट आवाज एक वियंजन दी आवाज वार वार आंदी एक लाइन दे विच तासी उसनों एलिटेशन कहने है यह एक पोईटिकल डिवाइस है बच्चे ओ मैं पहला अपनियां बहुत सारी पोईटेशन दे विच ता अनू बहुत ही डिटेल दे विच समझाएं याने उमीद है के तुसी इन अन सारी पोईटिकल डिवाइसन जान दे होंगे ता बच्चे ओ एसे स्टेंजे दी लास्ट लाइन दे विच परसॉनिफिकेशन भी यूज होई है परसॉनिफिकेशन भी पोईटिकल डिवाइस है बच्चे होता है इस विच की हुंद है कि जदो किसे जही चीज ली जोके मनुखी ना होवे परन्तु उस चीज दे लिए असी मनुखी फीलिंग्स हुमन फीलिंग्स यूज करिए ता असी उसनों पसॉनिफिकेशन कहने है उन देख़ए ते जड़ी प्रुडेंस है वो हो विजडम नू कहा गया है अकल नू कहा गया है मैं तो पहला दसे है ता जदो दोना दा संगर शुन दै अकल अते हुमिच प्रुडेंस अते इगो दे विच जदो संगर शुन दै ता कवी दी प्रुडेंस जित जान दी है आम तो उरते कौन जित्त दैं, आम तो उरते ता एक इंसान दी जित्त हुंदी है, खिडारी जित्त हुंदी है, किसे फॉज दी जित्त हुंदी है, लेकिन अथे prudence नू, जो के चुली यह वर्ड है betwixt, यह असली वर्ड है, जो के आम तोरते साड़ी English language देवी सानू एह देखानू नहीं मिल्दा, तासी आम तोरते है न वर्ड नू अर्काइक वर्ड कहने है, इसनू short करके कभी ने twixt पाया हुए है, जीजदा मतलग हुंदा है between, एथे जड़ा twixt है, एज आ प्रेपोजिशन यूज होया है, ता एथे लिख्या है twixt, prudence and ego, तासी इसनू इस तरह पड़सा दें कि between prudence and ego, तासी आनू पाता बच्चेओ के between preposition हुंदी है, ते इसे तरह twixt या betwixt भी प्रेपोजिशन हुंदी है, नेक्स्ट एंज़ा, when swollen eye meets gnarled fist, when snaps the knee and cracks the wrist, उन फेर एथे बच्चेओ कभी खेडान दा जिकर कार रहे है, एथे उखो पहली लाइन दे विच बॉक्सिंग दा ही जिकर कार रहे है, कैंदे जदो बॉक्सिंग दे विच कोई rough जा मुक्का, नाल दा मतलू हुंदा बच्चेओ rough, ए fist बच्चेओ मुक्के नू कहा जान Snaps दानी, Snaps दानी मतलब के गोड़ा तरक जानदा है कई वरी, गिर जानदा है खिडारी, उदे सट लग दी है, and cracks दा रिस्ट कई वरी, उदे कलाई ते सट लग दी है, उदे क्रेकिंग दी है, उदे क्रेकिंग दी है वाज आन दी है, when calm officialdom demands, is there a doctor in the stands? जदो इस तरह खिड है ता हो डॉक्टर नूबला आनदे ने, is there a doctor in the stands? का दॉक्टर नूबलाओ, क्योंके साड़े खिडारी दे सट लग दी है, उन्नू लेके जाओ, मरम बत्ती करवाओ My soul in true thanksgiving speaks for this most modest physics तो फिर मेरी आत्मा सचे शब्दान देना थैंक्स कर दे हुए, तनवाद कर दे हुए बोल दी है इदेली बोल दी है For this most modest physics के जड़ी बहुत ही ममुली जी मेरा जड़ा शरीर है जो के खेड़ा ली नहीं बढ़ेया उस देली बोल दी है अथे modest दा मतलब अच्चे हो है ममुली, ordinary जिन्हों अपना English कह साग दे है Physics अथे साठे शरीर दी बनावटनू कहा गया क्योंकि मेरा अपना शरीर बहुत ही ममुली जा शरीर है खेड़ा ली बढ़ेया नहीं अपनों पता है ना, पोईट ने पहला कहा सी मेरी ता शाईजी नेचर है, ते मेरा वीक जा शरीर है ते भी अपने अपनों modest कह रहे है कि बहुत ही ममुली जा शरीर है मेरा शरीर खेड़ा ली नी बनेया शुकर है मैं खेड़नी रहा, नहीं मेरे भी एमी 60 बज़ दिया फिर मेरी जड़ी आत्मा है, वो तनवाद कर दिया मेरा कि मेरे जड़ा फैसला लेया सी, वो सही लेया सी जे मैं कि ते अपनी इगो दी सुन लेंदा ते मैं खेड़ना जुत्तर जांदा ता मेरा भी यहाल अही होना सी ता जदो भी कभी कोई खेड देख रहा होवे, उस खेड देविच किसे खेड आरी दे सट लगे ता फेर इसनो अपने लित्ते होए डिसीजन ते बड़ा मान हुंता है ते फेर उहो तनवाद करदा है अपने उस अकल दा के हां मैंने जो डिसीजन लेा सी वदिया लेा सी उन इस स्टेंजे देविच वचेओ फेर अलिट्रेशन आईए देखो ए दूसरी लाइन देविच आईए ता सर्दी आवाज बहुत वारे आ रही है इसे तरह, my soul in truth thanksgiving speaks सर्दी आवाज thanksgiving speaks देविच वी आ रही है इसे तरह, most modest physics, most देविच- समय है उस देवाज बार-बार कई लाइना चारी है तासली कह सारी आन देवाज देविच alittration यूज होई है क्योंके वेंजर देवाज बार-बार आ रही है बच्चों मैं तो नो पोईम स्टार्ट करन तो पहला पोईट दे लिखन दे स्टाइल बारे दसे आसी के ओगड़न नैश अपनी पोईम दे विच हुमर ले आंदे लेई अते राइमिंग ले आंदे लेई वर्ड्स मो थोड़ा जा चेंज कर लें देने उन्तोड मैं त्यान एक वर्ड वाल दिवाना चाहूंगा ओ वर्ड है जी फिजीक्स फिजीक्स काउंटेबल नाउन है लेकिन जैसी देखिये थे दिस दे नाल ही ठीक जा नहीं लागदा उन्त दिस लगया देखके था सनुआ है लागदा है इस करके नहीं फिजीक्स लान दिवजाए फिजीक्स ला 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 था इस तरह ओगदा नेश अपनी पोइम लिखते हुए राइमिंग ले आन दे ली जड़े राइमिंग वर्ड सुन देने एंड वर्ड सुन देने उन्ना देविच थोड़ा बोता हेर फिर कर दे रह देने इस तरह दा स्टाइल तुसी अगदा नेश दिया जड़ियां हुमर वालियां पोइम्ज ने उन्ना च तुसी आम देखते लास्ट चैंजा हुन इस पहरे देविच कभी एथलीट्स नू संबोधन कर रहे है उना सारे प्लेयर्स नू संबोधन कर रहे है जिनानों देखन प्लेग्राउंट चे जानता है दर्शक बान के देखता है वो केंदा है एथलीट्स ता मैं तो अड़ेली ड्रिंक करांगा और इट विद यू मैं तो अड़ेल खाना भी खामागा बैठके और एनिफिंग एकसेप्ट कॉम्पीट विद यू हर चीज करांगा तो अड़ेल सिवाए तो अड़ेल मुकाबला करन दे कॉम्पीट दा मतलब हुन देजी मुकाबला करना कवी यह कहना चंद है कि एथलीट्स मैं तो अड़ेल रिगार कर दे मैं तो अड़ेल बैठके पी भी सागद है मैं तो अड़ेल बैठके खा भी सागद है हर कम कर सागद है लेकिन मैं तो अड़ेल मेदान देवीच मुकाबला नी कर सागद है मेरे चना दम नहीं है, मेरा श्रीर अड़ा मजबूत नहीं है, कि मैं तो अड़ा मकाबला मेदांच कर सका बाई टिकर्स वर्थ देर वेट इन रेडियम तो वाच यू गैंबल इन अ स्टीडियम कि मैं तो हाड़े में चांदियां टिक्टा किन्यां म tweeted by नुड होन जाहे होना दा मुल बरबर क्यूंना होगे, रेडियम दे वर्डियम 비रेडियम ती रेडियो आक्तिव गैंट ता यॕ काफी मेंगा हुंदा है। काफी मेंगा हुंदा है। काफी मेंगा हुंदा है। लेकिन वे भी चंद है के खेडारी खेड़ना खेड़ दे रहन। और कदे खेड़ना खेड़नी या बंदना गरन। और कदे दर्शन ना बननन। अथे मैं कदे खेडारी ना बननन। उमीद है स्टुडेंट्स के तो अनू सारी पोइम दी एक्सपलानिशन अते पैराफ्रेज समझ आ गई होवेगी। फिर भी जेकर कोई तो अनू डाउट है ता तुसी मैंनू कमेंट सेक्शन विच कुछ सक दे हूँ। वीडियो दे आंदे विच मैं तो अनू मेरे द्वारा बनाईया हूँ या क्लास प्लस वन दिया जोनल इंगलिश दिया वीडियो दे लिंक प्रवाइड का रहा हूँ। नेक्स्ट वीडियो दे विच अपा इस पुएम भी एक्सरसाइज स्लूशन अते सेंट्रल आइडियाज वरगे होर बहुत सारे क्वेस्टेन अंसर्स डिसकस करांगे। फिर मिल देयां जी तनवाद।